आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Shivani art classes में। और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, आप सभी के लिए मैं निरंतर प्रयत्नशील हूँ कि कुछ न कुछ इम्पोर्टेंट आपको देती रहूँ जिससे आपकी तैयारी और भी बेहतर बन पाए। तो आज के इस वीडियो में हम आ, कुछ इम्पोर्टेंट कला के लिए देखेंगे जो सुमेलित करने वाले क्वेश्चन आते हैं तो उनको आप कैसे करेंगे। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर बेल के बटन को ज़रूर प्रेस करें जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं इनको देखना। तो यहाँ पर सुमेलित करने के लिए है और ठीक है, इसको सुमेलित करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर है शेरशाह सूरी का मकबरा। शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ है? सासाराम, बिहार में, आप सभी लोग जानते होंगे। अटाला मस्जिद कहाँ पर है? ये आपका अटाला मस्जिद जो है, ठीक है, अटाला मस्जिद ध्यान रखेंगे, अटाला मस्जिद है जौनपुर में। नेक्स्ट आपका है गयासुद्दीन तुगलक का मकबरा, तो ये कहाँ पर है आपका? दिल्ली में, ठीक है ना। और इसके बाद है मांडू। मांडू कहाँ है? हिंडोला महल जो है ये आपका मांडू में है। इसको मैंने एक बार और बताया था। तो हिंडोला महल मांडू में है, गयासुद्दीन तुगलक का मकबरा दिल्ली में है, अटाला मस्जिद जौनपुर में है और शेरशाह सूरी का मकबरा सासाराम बिहार में है। तो इसको आप निश्चित ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम। फिर है यहाँ पर रेफ्ट ऑफ मेडुसा। तो रेफ्ट ऑफ मेडुसा जेरिकॉल, ठीक है, किसने बनाया? जेरिकॉल ने। स्क्रीम, स्क्रीम किसका है? एडवर्ड मुंक का है। स्क्रीम एडवर्ड मुंक का है। Lunch on the grass, lunch on the grass किसने बनाया है? माने ने, ठीक है, गलत नहीं होना चाहिए एग्जाम में, बिल्कुल ध्यान रखिएगा। स्कूल ऑफ एथेंस किसने बनाया है? ये राफेल का है, ठीक। तो फिर से एक बार देख लेते हैं, raft of Medusa, raft of Medusa Géricault, Scream Edvard Munch, lunch on the grass Manet, school of Athens Raphael, correct. Next आगे बढ़ते हैं। फिर यहाँ पर है इसी तरह से कुछ, यानी कि कौन को म्यूजियम कहाँ पर है, तो द लुव्र म्यूजियम कहाँ पर है आपका? ये आपका है पेरिस, ठीक है। बैटिप्स्ट्री ऑफ सेंट जियोवानी ये कहाँ है? फ्लोरेंस में है। Next Victoria and Albert museum London, निश्चित पूछा जाता है इस तरह से एक क्वेश्चन आपका। तो यहाँ पर आपके चार क्वेश्चन तैयार होते हैं। द पार्थेनिन, द पार्थेनॉन कहाँ है आपका? द पार्थेनॉन जो है ये आपका पड़ता है ग्रीस में, ठीक है, ग्रीस में, आप इसको याद रखिएगा। द पार्थेनॉन कहाँ है? यहाँ पे ऑप्शन आपको दिख नहीं रहा है लिखा हुआ, तो हम बता दें द पार्थेनॉन आपका ग्रीस में है। ओके, इसे नेक्स्ट देखते हैं आगे।
यहाँ पर है आदिकाल से लेकर आधुनिक समय तक का है, बिल्कुल सही सुमेलन करना है। तो श्रव्य जो है ये आपका 1920 के दशक में आरंभ हुआ। मुद्रण गुटेनबर्ग ने, श्रव्य दृश्य आधुनिक अमौखिक आदिकालीन। हो सकता है सुमेलित करने के लिए आए तो बिल्कुल आप इसके लिए तैयार रहेंगे और इस तरह के क्वेश्चंस को भी ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कलाकारों और उनसे संबंधित वाद का सही सुमेलन करना है यहाँ पर। तो प्रभाववाद किसका है? मोने का है। फाववाद मातिस का हो जाएगा। अभिव्यंजनावाद मुंख का, अति यथार्थवाद मीरो का, जॉन मीरो पूरा नाम है। तो प्रभाववाद मोने, फाववाद मातिस, अभिव्यंजनावाद एडवर्ड मुंख, अति यथार्थवाद जॉन मीरो। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। टाइम आपके पास कम है तो इसी तरह के क्वेश्चन आप ज़्यादा रिवीजन कर लेंगे तो आपको ध्यान भी रहेगा और एग्जाम में आप कर पाएंगे। यहाँ पर भी सुमेलित करने वाला है Chitta Prasad metal foil, Devyani Krishna colour etching, Jayant Parikh linocut और सनतकर आप सभी लोग जानते हैं वुड इंटैग्लियो के लिए फेमस हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं, ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो लेविगेटर का आविष्कार, लेविगेटर जो है ये लिथोग्राफी का, ठीक है, लेविगेटर में लिथोग्राफी का प्रयोग किया जाता है और स्क्वीज सिल्क स्क्रीन के लिए प्रयोग किया जाता है। यानी कि लेविगेटर का प्रयोग लिथोग्राफी के लिए किया जाता है, स्क्वीज का प्रयोग सिल्क स्क्रीन के लिए। और ब्यूनिन वुडकट रूलेट जो है ये आपका इंटेग्लियो। नेक्स्ट है रबर ब्लैंकेट ऑफसेट प्रिंटिंग, ठीक है, रबर ब्लैंकेट जो है आपका offset printing, zinc plate etching, rice paper cine coal, burin woodcut. Next आगे देखते हैं, कलाकारों का सृजनात्मक प्रथा है और उनके प्रासंगिक माध्यम है। तो यहाँ पर कलाकार हैं, यानी उनकी, उनका नाम है और उनके जो माध्यम है, तो सी दक्षिण मूर्ति जो है ग्रेनाइट स्टोन इनका माध्यम है। और मृणालिनी मुखर्जी मकरामी यानी कि झालर, ठीक है, सोमनाथ होरे धातु। और मृणालिनी मुखर्जी आप सभी लोग जानते हैं ये रस्सी, सुतली व डोरी के माध्यम से वर्क इनका आर्ट वर्क होता है और बहुत ही अच्छा इनके विषय में चैनल पे वीडियो दिया गया है, तो आप वहां से ज़रूर देखिए। मृणालिनी मुखर्जी का वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्प करेगा। सोमनाथ होर, ज्योत्सना भट्ट, यानी कि इन सभी लोगों का वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगा। तो निश्चित एक बार आप आधुनिक एवं समकालीन कलाकारों की श्रृंखला के नाम से प्लेलिस्ट है, उसको आप वहाँ पे चेक कीजिए। बहुत सारे कलाकार आपको मिलेंगे, तो उनके जो फेमस आर्ट वर्क है उनको आप वहाँ पे देख सकते हैं। पिक्चर के साथ मैंने दिया है वीडियो, तो आप ज़रूर देखें। ज्योत्सना भट्ट सिरेमिक मूर्ति की कला के लिए फेमस हैं। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, कलाकारों का सृजनात्मक प्रथा और यहाँ पर भी उनके प्रासंगिक माध्यम है। तो विंसेंट वान गॉग ये उत्तर प्रभाववाद और संस्कारवाद, यानी कि उत्तर प्रभाववाद और संस्कारवाद के लिए हैं Vincent van Gogh related. Marc Chagall, Marc Chagall ये अति यथार्थवाद से हैं। फ्रांसिस्को दी गोया स्वच्छंदवाद के हैं। वेस्ली कांडिंस्की अभिव्यंजनावाद के हैं। आगे देखते हैं, अब यहाँ पर भी आपके जो है कलाकार हैं और उनके जो माध्यम हैं, ठीक है। तो देखते हैं सतीश गुजराल जली हुई लकड़ी, विवान सुंदरम मिश्रित माध्यम में कार्य किए हैं, बालन नाम्बियार ये आपके स्टेनलेस स्टील, नागजी पटेल पत्थर। नेक्स्ट, नग्नजीत चित्रसूत्र, ठीक है, चित्रसूत्र की रचना नग्नजीत ने की है। जयदेव ने गीत गोविंद लिखा है, वात्स्यायन का कामसूत्र है और वराह मिहिर का है बृहत संहिता। पुस्तक और लेखक चैनल पे वीडियो है तो वो आप ज़रूर देख लीजिएगा एक बार। साथ ही टेलीग्राम ग्रुप जिन्होंने ज्वाइन किया होगा तो वहाँ पे बहुत सारे पीडीएफ्स भी दिए गए हैं। यहाँ पर मोनालिसा जो है ये लुव्र संग्रहालय पेरिस में है। लायन कैपिटल राष्ट्रीय चिन्ह पुरातात्विक संग्रहालय सारनाथ में है, ठीक है। दीदारगंज यक्षी जो है ये पटना संग्रहालय में है। स्टैचू ऑफ कनिष्क पुरातात्विक संग्रहालय मथुरा में है। नेक्स्ट देखते हैं, देवराज डकोजी प्रिंट मेकर हैं। महेंद्र पांड्या मूर्तिकार के रूप में फेमस है। रामेश्वर ब्रूटा चित्रकार हैं। केशव मलिक ये कला समीक्षक के रूप में फेमस है, कला समीक्षक हैं। तो केशव मलिक कला समीक्षक हैं, रामेश्वर ब्रूटा चित्रकार हैं, महेंद्र पांड्या मूर्तिकार हैं, देवराज डकोजी प्रिंट मेकर हैं। नेक्स्ट देखते हैं, ब्लैक पगोडा कोणार्क का सूर्य मंदिर, उसी को ब्लैक पगोडा कहा जाता है। सारनाथ सिंह शीर्ष राष्ट्रीय प्रतीक है। नटराज चोल कांस्य मूर्ति है। चार बाग मुगल उद्यान है। Next, gate of paradise Lorenzo Ghiberti, Pieta Michelangelo ने बनाया, थिंकर रौंदा की है, बबून एंड यंग पिकासो की, तो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, Stone breaker Gustave Courbet, night watch Rembrandt, potato eater Van Gogh, Guernica Picasso. Stone breaker Gustave Courbet का है, नाइट वॉच किसकी है? रेम्ब्रा की है, पोटैटो ईटर वॉन गॉग का है, ग्वेर्निका किसकी है? पिकासो की है। नेक्स्ट देखते हैं, विवान सुंदरम अधिष्ठापन कला यानी कि इंस्टॉलेशन आर्ट, ठीक है। विमान बी दास मूर्तिकला, तैयब मेहता चित्रकला, एलेक्सी पदमसी विज्ञापन कला के लिए फेमस है। नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पर आपके आ, कुछ स्कूल ग्रुप दिए हुए हैं और उन उन ग्रुप से जुड़े हुए कलाकार। तो बंगाल स्कूल अवनींद्रनाथ टैगोर, ठीक है। Progressive Bombay progressive group F N Souza, Francis Newton Souza, Bombay progressive group Francis Newton Souza ने। दिल्ली शिल्पी चक्र भावेश सान्याल, ठीक है। दिल्ली शिल्पी चक्र की स्थापना किसने की? भावेश सान्याल ने। बॉम्बे प्रोग्रेसिव ग्रुप की स्थापना किसने की? एफ एन सूजा ने। और बंगाल स्कूल अवनींद्रनाथ टैगोर ने। तो इसको आप ध्यान रखिएगा। नीचे है कोलकाता प्रोग्रेसिव ग्रुप, ठीक है। कोलकाता प्रोग्रेसिव ग्रुप प्रदोष दास गुप्ता ने। कोलकाता प्रोग्रेसिव ग्रुप की जो स्थापना की थी, यानी कि किसने की थी, कब की थी, ये सब पूछा जाता है कि किस ग्रुप की स्थापना किसने की, कब की। तो कोलकाता प्रोग्रेसिव जो ग्रुप है इसकी स्थापना प्रदोष दास गुप्ता ने की। ये मूर्तिकार हैं और कब किया? उन्नीस सौ तिरालीस में किया, ठीक है। और कोलकाता ग्रुप के जो कलाकार थे, आठ कलाकार थे, जैसे कि प्रदोष दास गुप्ता, शुभो टैगोर, गोपाल घोष, नीरद मजुमदार, हेमंत मिश्र, पारितोष सेन, रथिन मित्रा, जैनुअल ओबेदिन, ये सभी कोलकाता ग्रुप के कलाकार हैं, ठीक है। और कोलकाता ग्रुप की पहली प्रदर्शनी मिसेज कैसी के प्रयत्नों से हुई थी और कहाँ हुई थी? 1944 ईस्वी में मुंबई में हुई थी। दूसरी प्रदर्शनी 1945 में मुंबई में ही हुई थी। और अगर तीसरी और अंतिम प्रदर्शनी की बात की जाए तो 1950 ईस्वी में हुई थी। प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप की 1950 में हुई थी तीसरी व अंतिम प्रदर्शनी मुंबई में हुई थी, ठीक है। तो ये था कुछ इम्पोर्टेंट कला के लिए महत्वपूर्ण। उम्मीद है आज का ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जो भी आर्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो इसी तरह से आप निरंतर प्रयत्नशील रहें और अपनी तैयारी करते रहें। बिल्कुल भी मन में घबराहट नहीं लानी है, जैसा मैं बार बार कहती हूँ, एक हिम्मत के साथ कि मेरा तो सब कुछ तैयार है, मुझे ज़्यादा चिंता की आवश्यकता नहीं है, इसी विश्वास के साथ आप एग्ज़ाम देने जाएंगे। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी प्लेलिस्ट के लिंक होते हैं तो उनको भी आप चेक किया कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.